Hello everyone, welcome to computer teaching career by rakhi choubey। इस वीडियो में हम लोग Teaching Aptitude के क्वेश्चंस करेंगे। अब बाकी हमने 200 क्वेश्चंस कर रखे हैं, आप लोग प्लेलिस्ट चेक कीजिए। ये एक्चुअली 151 इसलिए चल रहा है क्योंकि फर्स्ट पार्ट में हमने अलग काउंटिंग की थी। Okay, so move to question number 151। Which of the following can be the most difficult task for a teacher? एक टीचर के लिए सबसे कठिन काम जो है वो क्या हो सकता है, सबसे डिफिकल्ट वर्क क्या हो सकता है? Improving anti social behaviour of students. कोई ऐसे स्टूडेंट्स है जिनके अंदर क्या है, बिहेवियर जो है वो एंटी सोशल है, लाइक वो सोशल एक्टिविटीज़ में इंटरेस्टेड नहीं है और वो हमेशा मतलब लाइक वो वैसा कुछ बिहेवियर करते हैं जो इनडिसिप्लिन्ड वे में है, तो उसको इम्प्रूव करना जो है वो एक टीचर के लिए बहुत ही टिपिकल टास्क हो जाता है। Okay, move to question next. Sometimes even a very learned person could not become a good teacher. What could be the possible reason for this? कभी-कभी क्या होता है, एक बहुत ही ज्ञानी व्यक्ति भी टीचर नहीं बन सकता, मतलब लाइक अच्छा टीचर नहीं बन सकता है। तो इसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है? तो non mature teaching skills. Actually हाँ बिल्कुल सही बात है, हम हमने क्या किया है, पीएचडी होल्डर है बट आपके अंदर स्किल्स नहीं है टीचिंग का, तो आप नहीं पढ़ा सकते। दूसरा क्या है, not taking students level into account when communicating information in class. जब आप क्लास में लेक्चर ले रहे हो, कम्युनिकेट कर रहे हो इन्फॉर्मेशन को, तब क्या है आप स्टूडेंट के लेवल को जान के उसके हिसाब से नहीं पढ़ा रहे हो। मान लीजिए आप स्टैंडर्ड 4 के बच्चों को पढ़ाने बैठे हो और आप उसके सामने कॉलेज लेवल की बातें करोगे, वहाँ के टॉपिक्स की डिस्कशन करोगे, उस लेवल के स्टाइल में पढ़ाओगे, तो क्या उन बच्चों को समझ में आएगा? बिल्कुल नहीं। So correct option is D, both B and C. Okay, move to question number 153. Should teachers be the responsibility of the organization? क्या टीचर्स को आ, मतलब टीचर्स के ऊपर रेस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए ऑर्गेनाइजेशन की? तो टू, क्यों होनी चाहिए? To consider the problem of teachers and try to overcome them. मतलब ऑर्गेनाइजेशन जो है उसके ऊपर कौन सी जिम्मेदारी होनी चाहिए, ये क्वेश्चन ये कह रहा है। तो ऑर्गेनाइजेशन की रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो क्या करे, टीचर्स के प्रॉब्लम को समझे और ट्राई करे क्या उसको सॉल्व करने का। Okay, move to next. If a student is repeatedly failing in class despite constant effort of the teacher, what could be the possible reason? क्या हो रहा है कि आपके टीचर्स के काफ़ी सारे एफर्ट के बाद भी कोई बच्चा कंटिन्यूसली वो फेल पे फेल हुए जा रहा है, कभी पास नहीं हो पा रहा है, तो इसमें क्या रीज़न हो सकता है? तो student intelligence is far below average. उस टाइम आप ये नहीं ब्लेम कर सकते टीचर में ही फॉल्ट है। मे बी उस टाइम क्या हो रहा है, स्टूडेंट का जो इंटेलिजेंसी लेवल है वो क्या है, एवरेज से बिलो है। Okay, Move to next, if a student knows less marks than he expected, अगर कोई स्टूडेंट जो है वो क्या करता है, उसको कम मार्क्स मिलते हैं जितना वो एक्सपेक्ट किया होता है, तो उसको उस टाइम आप कैसे कंसोल करोगे, कैसे समझाओगे, कैसे उसे लाइक तसल्ली देना कहते हैं, वो कैसे करोगे? क्योंकि कई बार क्या होता है, कोई हार्ड वर्किंग है, मान लीजिए कि आपने इसी का पेपर दिया, आपने ऐसा एक्सपेक्ट किया कि 150 आपके मार्क्स आएंगे, इन केस एनी how ऐसा कुछ हुआ कि आपको नहीं आया 150, 100 ही आया, उस केस में क्या होगा, टीचर्स एज अ टीचर आप क्या करोगे, उस कैंडिडेट को कैसे समझाओगे? तो क्या करना है उस टाइम आपको, you must believe in your hard work. उस टाइम आप उसे कैसे समझाओगे कि जो आपको अपने हार्ड वर्क पे विश्वास करना है। ऑब्वियसली सही बात है, अगर आप मेहनत करते हो तो आज नहीं तो कल, देर सवेर ही सही, बट वो मेहनत क्या है, कभी ना कभी रंग लाता है, कभी ना कभी आपने जो एक्सपेक्ट किया है वो ज़रूर मिलेगा। आपको सिर्फ अपने हार्ड वर्क पे विश्वास करना है। ओके, नेक्स्ट है teaching profession is better than other profession because, जो टीचिंग प्रोफेशन है वो बेटर माना जाता है किसी अदर प्रोफेशन से, क्यों, ऐसा क्या रीज़न है? तो products from the medium of the satisfaction of the teacher soul in his wake. क्या होता है कि जब आपके ही, जब आपके स्टूडेंट, आपके पढ़ाए हुए स्टूडेंट सक्सेस होंगे तो जो सुकून मिलता है, जो आपको सेटिस्फैक्शन मिलेगा, वो आपको किसी भी अदर जॉब में नहीं मिलेगा। Okay, move to next, reservation. Guys one more, I mean one important thing, like कि बहुत सारे, बहुत सारे तो नहीं, एक दो लोगों के कमेंट आए थे कि ऑडियो इशू है, क्या आप लोगों को ऑडियो इशू लग रहा है, लाइक कि साउंड की प्रॉब्लम है, कम है, तो मे बी कुछ टेक्निकल इशू होगा, आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए ताकि मैं इसको इम्प्रूव कर दूँ। Okay, move to next, reservation should be the basis for admission in various classes in school. Like अलग अलग क्लास में आपको स्कूल में एडमिशन करवाने हैं तो इसके लिए कैसा रिजर्वेशन होना चाहिए? तो uneducated and backward family environment of the student, मतलब किसको आप प्रायोरिटी दोगे, किस बेसिस पे करोगे, तो लाइक जो कम्यून ऐसी कम्युनिटी के लोग जो क्या है पिछड़े हैं पढ़ाई में भी, और जिसकी बैक मतलब जो अनएजुकेटेड है और बैकवर्ड जो है फैमिली का जो एनवायरनमेंट है वो पिछड़ा है, थोड़ा सा लेवल कम है वैसे स्टूडेंट को। Okay, move to next, which of the following is not taken into account to test the feeling of responsibility. इनमें से कौन सा जो है वो नहीं लिया, आप नहीं काउंट करोगे जब आप रेस्पॉन्सिबिलिटी के को टेस्ट करोगे तो क्या होगा correct option, to complete the work gracefully but late.
अगर आप एक जिम्मा, जिम्मेदार पर्सन हैं तो आप ऐसा कभी नहीं चाहोगे कि आप उस काम को पूरा करो। बेशक मान लीजिए चार दिन में आपको कोई सिलेबस कवर करना है, ठीक है, अगले महीने एग्जाम है, आप बहुत ही अच्छा पढ़ा रहे हो, बट आप उस सिलेबस को छः महीने बाद कवर करोगे तो क्या आपको एक रेस्पॉन्सिबल टीचर कहा जाएगा? बिल्कुल नहीं। रेस्पॉन्सिबल टीचर वो है कि जो विद इन अ टाइम आपको आपका सिलेबस कवर करना है, मतलब आपको कंप्लीट करना है आपका काम, बट विद टाइम के अंदर ही, टाइम के बाहर नहीं, लेट से नहीं कर सकते आप। तो इस ऑप्शन को हम लोग कंसिडर नहीं करेंगे कि काम तो करना है बट let भी करेंगे तो चलेगा, अच्छे से करेंगे। ओके, तो इस ऐसा नहीं सोचना है। Move to next. According to you how is co education beneficial at primary level? Primary level पे अगर हम को एजुकेशन रख, का सिस्टम रखते हैं तो ये कैसे बेनिफिशियल है? तो कैसे बेनिफिशियल है? Equality develops in children. Children के बीच क्या होता है? इक्वलिटी का फीलिंग्स आता है और बहुत ही ज़रूरी है ये चीज़। Okay, if you teach in a co educational school you, अगर आप को एजुकेशनल स्कूल में पढ़ रहे हो तो आप क्या करोगे? You will pay equal attention to everyone. आपको क्या करना होगा उस टाइम? इक्वल अटेंशन पे करना है एवरीवन, कोई डिफ्रेंशिएट नहीं कर, डिफ्रेंशिएट नहीं करना है आपको कि ये बॉयज़ हैं, ये गर्ल है, गर्ल को नहीं पढ़ाना है, सिर्फ बॉय को पढ़ाना है या सिर्फ बॉय पे फोकस करना है। Okay, move to next. With regard to protecting the rights of teacher, आप मतलब उसके लिए इसकी किसके रिगार्डिंग की बात हो रही है कि टीचर्स के जो राइट है उसके लिए आप क्या करोगे? क्या है correct option? Protection of teachers rights is the responsibility of the society. Teachers का जो आ, हक है, जो मान सम्मान कह लीजिए आप, वो किसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है? सोसाइटी की। Okay, move to next. Who should be responsible for solving teachers problem according to you? अगर टीचर्स की प्रॉब्लम है तो कौन सॉल्व करेंगे उसे? टीचर्स। ओके, उसे कौन सॉल्व करेगा? टीचर्स। मतलब टीचर्स की अगर प्रॉब्लम है आपस में तो कौन सॉल्व करेगा उसको? टीचर्स ही करेंगे आपस में बैठ के। Okay, move to next. Oh sorry, मैंने इसे एक्सप्लेन मिस्टेक कर दिया। ये है टीचिंग प्रॉब्लम, वही तो मैं सोच रही थी। This one is teaching problem, like पढ़ाई से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम हो रहा है हमारे स्कूल्स के अंदर तो उस प्रॉब्लम को कौन सॉल्व करेगा? तो टीचर्स करेंगे। Okay, move to next. How do you deal with anti social people? जो एंटी सोशल पीपल है इस इन लोगों से आप कैसे डील करोगे इनके साथ? तो एज अ रिफॉर्मर। कैसे? As a reformer. Okay, move to next.
Peoples, uh, people should remain unhappy और हैप्पीनेस इन योर ओपिनियन। मतलब लोगों को क्या रहना चाहिए, खुश नहीं रहना चाहिए, या आप क्या सोचते हो इस बारे में? तो यूनिफॉर्म मतलब लाइक अगर आपके पास कोई बुरा सिचुएशन है तब आप रो रहे हो, बिल्कुल दुखी हो, और खुशी के टाइम में खुशी हो, क्या ऐसा आप मानते हो? नहीं, बिल्कुल नहीं। यूनिफॉर्म रहना चाहिए उनको दोनों ही केस में, अच्छा टाइम और बुरा टाइम दोनों ही एक टाइम है, आएगा और जाएगा। इसके लिए हमें दुखी होने की कोई ज़रूरत नहीं, हमें बिल्कुल यूनिफॉर्म रहना है, हंसते खेलते रहना है दोनों ही केस में। Okay, move to next. Girls should be given as much education as they can. Girls को, लड़कियों को कितना पढ़ाना चाहिए जितना कि टू बिकम सेल्फ सफिशियंट, मतलब जो क्या हो सेल्फ इंडिपेंडेंट हो जाए, एटलीस्ट हमें इतना पढ़ाना चाहिए। Move to next. Only children with good family environment are able to move forward. In this context, you are of opinion that बच्चे देखिए वैसे वर्ग के, मतलब वैसे क्लास के, वैसे फैमिली के बच्चे बहुत आगे बढ़ते हैं जिस फैमिली का एनवायरनमेंट बहुत अच्छा होता है। आप क्या सोचते हैं इस बारे में? Tribulation is not found in good family environment. बिल्कुल सही बात है ये, जिस फैमिली का एनवायरनमेंट अच्छा है वहाँ का वातावरण, वहाँ का माहौल अच्छा होगा, एजुकेटेड लोग होंगे, और फिर सबसे बड़ी बात है वहाँ पे कोई क्लेश नहीं होगा। मेन यहाँ पे ट्राइबुलेशन क्लेश की बात हो रही है, अगर झगड़ा लड़ाई ना हो, जहाँ बिल्कुल ही शांति का माहौल हो, पढ़ाई वहाँ के बच्चे वहीं आगे बढ़ेंगे। जहाँ बिल्कुल ही दिन रात शोर शराबा हो रहा हो घर में, क्या वहाँ के बच्चे बिल्कुल डेवलप करेंगे? नहीं कर पाएंगे ना। तो so tribulation is not found in good family environment. Okay, move to next. When making an action plan many things will be thought of, then it is left on the dictation. What do you think about it? क्या सोचते हो आप? अ सिली आइडिया, एक ये एक बेवकूफ़ वाली विचार है क्या? तो देखिए जब आप कोई प्लानिंग कर रहे हैं, ठीक है, और आप क्या सोच रहे हो कि जब होगा तब देखा जाएगा, उस टाइम देख लेंगे ना, जब जो मुसीबत आएगी उस टाइम सॉल्व कर लेंगे ना, तो ये क्या बेवकूफ़ों वाली विचार है, एक सिली आइडिया है। मान लीजिए फॉर्म भर दिया आप सभी ने और उसके बाद आप सो, ये सोच के बैठ रहे हैं कि जब पेपर आएगा तो देख लेंगे वहाँ पे, तो ये बेवकूफ़ों वाली विचार है। ऑब्वियसली हमें सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करना है, ये नहीं कि एग्जाम में जो होगा वो देख लेंगे। Move to next. Regarding planning a task before doing it, what is your view? किसी भी टास्क को करने से पहले आप उसको प्लान करें, क्या सोचते हो आप इस बारे में? Indicates the success of the work. Exactly, अगर आप किसी भी टास्क को परफॉर्म कर रहे हो एक प्लान्ड वे में तो उसके सक्सेस की गारंटी 90% तक फिक्स हो जाती है। Okay, move to next.
Anti social qualities develop in students, do you think? Anti social qualities जो है वो स्टूडेंट्स में डेवलप हो जाते हैं, आप क्या सोचते हो इस बारे में? इन बैड कंपनी, ऑब्वियसली बुरे संगतों का असर है। जैसे जब आप बुरे संगतों में रहोगे तो बुरे संगत का असर बुरा ही होना है। एंटी सोशल क्वालिटीज आपके अंदर डेवलप हो जाएंगे। ओके, नेक्स्ट है what do complex problem inspire you. जो कठिन से कठिन, अ, समस्याएं आती हैं, प्रॉब्लम्स आती हैं जो टिपिकल सी हमारी लाइफ में, वो हमें किस चीज़ के लिए इंस्पायर करती हैं? तो वो किस चीज़ के लिए करती है? To build confidence. Exactly, जब भी हमारे पास कोई बुरा प्रो-, बड़ा सा प्रॉब्लम आता है, कोई बुरा समय आता है, और जब आप उसको, अ, मतलब सॉल्व करके निकलोगे, उस स्थिति से गुजरोगे, उसके बाद आपकी जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो उससे और अधिक बढ़ती है। ओके, नेक्स्ट है do you believe that the reason for indiscipline in school. आपको क्या लगता है इस स्कूल्स के अंदर जो इनडिसिप्लिन होते हैं उसका क्या रीज़न है? क्या रीज़न है? Lack of responsibility of teachers. बिल्कुल सही बात है, अगर टीचर्स वहाँ के डिसिप्लिन फॉलो ना कर पाए, कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं बच्चों को, अपनी जिम्मेदारी नहीं है वो, तो वहाँ पे इनडिसिप्लिन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। Okay, move to next, how should you behave to make young children more qualified. आपको कैसा बिहेव करना है यंग चिल्ड्रन को बहुत ज़्यादा क्वालिफाइड करने के लिए, अ, जो आप पढ़ा रहे हो वो क्या अच्छे से एब्जॉर्ब करे, उसके लिए क्या एफर्ट्स डालने हैं। They should be kept in good environment. उस बच्चों को आप अच्छे वातावरण में रखोगे। एनवायरनमेंट का एजुकेशन से बहुत ही अच्छा रिलेशन है। एनवायरनमेंट अच्छा है तो एजुकेशन अच्छा होगा, ग्रोथ अच्छा होगी, अच्छे होंगे स्टूडेंट की। अगर एनवायरनमेंट अच्छा नहीं है तो ऑब्वियसली ग्रोथ बिल्कुल ही नहीं होगा बच्चों का। ओके, नेक्स्ट है the character of a person is most affected, what do you believe. एक पर्सन का कैरेक्टर बहुत ज़्यादा अफेक्ट होगा, आप क्या सोचते हो किससे अफेक्ट होगा ये? फैमिली एनवायरनमेंट से। बिल्कुल सही बात है, जैसी हमारी फैमिली की एनवायरनमेंट होगी वैसा ही कैरेक्टर हमारा बिल्डअप होगा। अ, एक बात पूछना था आप लोगों से, कमेंट करके बताइएगा ये कि क्या जो E, EMRS का हमारा जो पेपर आने वाला है वो क्या आप लोग चाहते हो ये जानना कि इस पे हम लोग डिस्कशन करें, ये पेपर जो है वो किस लेवल का आएगा, लाइक हम लोग किस के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करें, के बी एस को फॉलो करें, एन वी एस को फॉलो करें, या फिर डी ट्रिपल एस बी को फॉलो करें, या फिर सुपर टेट को, मतलब किसी एस्टेट को फॉलो करें। तो किसे फॉलो करना है, किसे रेफरेंस लेना है ताकि हमारे एग्जाम्स में ज़्यादा से ज़्यादा हम क्वेश्चन अटैम्प्ट कर पाए। क्या इस टॉपिक पे डिस्कस करना है? अगर आप लोग इस पे वीडियो चाहते हो तो कमेंट करके मुझे बताइए, मैं एक वीडियो इस पे फिर बना दूंगी। ओके, नेक्स्ट है what kind of desirable is the participation of a student in the society, do you think? Uh, what kind of desirable in the participation of a student in the society, मतलब जो बच्चे हैं वो पार्टिसिपेट करें हमारे सोसाइटी के वर्क में, क्या आप सोचते हो इस बारे में? डिजायर ऑफ म्यूचुअल कॉपरेशन, बिल्कुल सही बात है, म्यूचुअल कॉपरेशन होना चाहिए हमारे सोसाइटी के और बच्चों के बीच में। ओके, Move to next, which of the following ideas would you agree with to, to, with to choose your children business? Like कि जो पेरेंट्स हैं, ठीक है, वो चाहते हैं कि जो बच्चे हैं वो उसके अकॉर्डिंग, मान, मान लीजिए किसी के पेरेंट्स चाहते हैं कि बच्चे डॉक्टर बने तो बच्चों को डॉक्टर बनाना है, आप कितना फॉलो करते हो, कितना एग्री हो इस बात से? तो देखिए, children have the freedom to choose the occupation according to their interest and ability. बिल्कुल सही बात है, बच्चों को जिस चीज़ में इंटरेस्ट है, ठीक है, जो उसकी एबिलिटी है उसी के अकॉर्डिंग हमेशा उसको फ्रीडम होना चाहिए कि वो अपने करियर के लिए इसे चूज करे। Move to next, court prohibits, prohibits corporal punishment of the children in class. Do you think court ने क्या किया है, बैन किया हुआ है कि बच्चे को आप फिजिकली हर्ट नहीं कर सकते क्लास में। आप क्या सोचते हो इस बारे में? The decision of the court is appropriate, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि कई बार कई केस में ऐसा देखा गया है कि टीचर्स अपने गुस्सा को, एक बदले की जो भाव होती है, एक जो उनका फ्रस्ट्रेशन होता है या फिर उनका जो समझाने का तरीका है बच्चे नहीं समझ पा रहे हैं, तो इसका भी लोग अपना फ्रस्ट्रेशन बच्चों पे निकालते हैं। कई बच्चे फिजिकली वीक होते हैं, हम उनको ऐसा मार देते हैं ताकि उनसे कहीं ना कहीं उनका मेंटल हेल्थ डिस्टर्ब हो रहा है। तो जो फिजिकली पनिशमेंट है उसके लिए कोई एग्रीमेंट, मतलब कोई एग्री नहीं होगा, बिल्कुल सही चीज़ है ये। तो decision of the court is appropriate. Okay, next है, nowadays the teacher does not have the same reputation in the society. Your idea is required to regain that reputation. मतलब कि पहले ज़माने में जो टीचर्स को रेस्पेक्ट मिलता था, अभी के सोसाइटी में इतना रेस्पेक्ट नहीं है। इसको रीगेन करने के लिए क्या करना चाहिए? तो देखिए, abandon profession of teacher tuition, बिल्कुल सही है, इस चीज़ को बंद करना होगा हमें सबसे पहले कि आजकल जो पब्लिक स्कूल है ना, वहाँ पे जो टीचर्स पढ़ाने आते हैं या फिर गवर्नमेंट में ले लीजिए, उनका मेन मकसद यही होता है कि यहाँ से बच्चे जो है कैसे भी करके हमें ट्यूशन में हायर करने हैं, इन बच्चों को हमें ट्यूशन में बुलाना है और यहाँ पे वो नहीं पढ़ाएंगे, इस चीज़ को बोलेंगे मैं ट्यूशन में पढ़ाऊँगा। इस चीज़ को हमें रोकना होगा। कहीं ना कहीं टीचिंग क्या है, एक बिजनेस बन गया है सिर्फ इस ट्यूशन पर्पज से। सेकंड है, teachers should follow their duties faithfully. Exactly teachers को क्या है, अपनी ड्यूटी को फॉलो करना है। Teachers improve their behaviour, teachers को अपने बिहेवियर को इम्प्रूव करना है। So correct option is all of these. ये सभी चीज़ें अगर टीचर्स इम्प्रूव कर ले तो क्या होगा, उतनी ही रेस्पेक्ट मिलेगी जितने की पहले के जनरेशन में मिलता था। Okay, move to next.
If, uh, if the teacher says that I do not pay attention to what I do, conduct what I say, then what will be the effect on the society? यदि कोई टीचर ही कहता है कि मैं जो कहता हूँ मैं वो मैं ज़रूरी नहीं है कि करूँगा, मैं नहीं करूँगा, मेरी मर्जी, इसका असर क्या होगा टीचर्स पे? या फिर टीचर्स जो कह, कहते हैं वो उनका कहना कुछ और है, करना कुछ और है, आ, या फिर टीचर ये कहते हैं कि आप वो देखो, मैं क्या करता हूँ वो मत देखो, आप वो करो जो मैं कहता हूँ, तो क्या ये सही है? सोसाइटी पे इसका क्या असर पड़ेगा? ये देखिए, society will become directionless, obviously directionless हो जाएगा। टीचर कह रहे हैं मुझे मत देखो, आप करो जो मैं आपको बता रहा हूँ, तो ऑब्वियसली एज ए स्टूडेंट हम लोग टीचर को देखेंगे, टीचर क्या कर रहे हैं, कैसे रह रहे हैं, क्या वे ऑफ स्टाइल है टॉकिंग का, पढ़ाने का, लिविंग स्टाइल, उन सबको बच्चे ही तो फॉलो करेंगे। और अगर टीचर ही कह रहा है कि मैं क्या कर रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ वो मत देखो, मैं जो कह रहा हूँ वो तुम करो, तो that one is wrong. Society क्या होगा, डायरेक्शनलेस हो जाएगा। Okay, move to next. If a society does not work honestly then you, अगर कोई स्टूडेंट, सॉरी सोसाइटी बोल दी मैं, स्टूडेंट क्या है, कोई काम नहीं करता ऑनेस्टली, तो आप क्या करोगे उस स्टूडेंट को समझाएंगे हम लोग क्या कि honesty is the best policy. उस बच्चे को समझाएंगे। अगर कोई स्टूडेंट को मैंने होमवर्क दिया और उसने चीटिंग करके वो होमवर्क करके ले आई, तो उसे समझाना है कि ऑनेस्टी बेस्ड पॉलिसी है, ये सिर्फ उस बच्चों के ग्रोथ के लिए ही किया जा रहा है, ये सब आपको उसे समझाना है, मारना पीटना नहीं शुरू करना है। ओके, नेक्स्ट है your younger siblings do not use time properly and are you watching TV while reading. आपके जो यंगर सिबलिंग्स है वो क्या करते हैं, टाइम का सही से यूज़ नहीं कर रहे हैं, पढ़ाई पे फोकस नहीं कर रहे हैं और वो बैठ के टीवी देखते हैं पढ़ाई के टाइम, तो क्या करोगे आप उस time? Explain to them not to watch TV while reading. Obviously उसे इंपॉर्टेंस बताएंगे पढ़ाई की, उसे ये बताएंगे कि जब पढ़ाई करना है तो टीवी नहीं देखना है हमें, ठीक है। When you sit down to read a telephone comes, मतलब जब भी आप पढ़ने के लिए बैठते हो तो बीच में क्या होता है, टेलीफोन बज जाता है, फ़ोन आ गया, वो आपके काम को डिस्टर्ब कर रहा है, तो आप क्या करोगे उस सिचुएशन में? Would like to listen to the telephone, maybe there is an important thing. Obviously हम लोग क्या करेंगे, फ़ोन को पिक कर लेंगे, क्यों? क्योंकि मे बी कुछ इंपॉर्टेंट थिंग हो, बट ये सिर्फ उस चीज़ के लिए है कि हमारे पास कोई इम्पोर्टेंट थिंग है उस चीज़ को जानने के लिए। अब तो क्या होता है कि हमारे पास एक नोटिफिकेशन आ गया तो हमने बुक को साइड किया और उस नोटिफिकेशन पे ही कंटिन्यू कर लेते हैं। कहीं से चैटिंग का मैसेज आ गया तो वहाँ कंटिन्यू हो जाएगा और बुक साइड हो जाएगा। बट यहाँ पे इस क्वेश्चन का कहने का मतलब ये नहीं, हमें सिर्फ फ़ोन इस वजह से पिक करना है क्योंकि मे बी कोई इंपॉर्टेंट थिंग हो उसमें। Okay, move to next. You are teaching in school and if a student finds a mistake in you, आप क्या कर रहे हो, स्कूल्स में पढ़ा रहे हो, क्लास लेक्चर ले रहे हो और कोई स्टूडेंट आपके अंदर मिस्टेक पाता है तो आप क्या करोगे? Try to convince the student and accept his mistake if there is a mistake. आप क्या करोगे, उस स्टूडेंट को कन्विंस करने की कन्विंस करने की कोशिश करोगे, एक्सेप्ट करोगे कि हाँ मतलब मिस्टेक हो गई, ट्राई करोगे उससे नेक्स्ट डे सॉल्व करने का। Okay, move to next. If a student is not coming in school attire then you, अगर कोई स्टूडेंट स्कूल नहीं आ रहा है कंटिन्यूअसली तो आप क्या करोगे उस टाइम? एक्सप्लेन हिम, सॉरी मतलब कंटिन्यूअसली इन द सेंस कि लाइक वो मॉर्निंग सेशन जो होता है हमारा, लाइक प्रे ले लीजिए, ये सब जो होता है, आप वो प्रे के सेशन को अटेंड नहीं करता है कोई स्टूडेंट, तो आप क्या करोगे, उसे एक्सप्लेन करोगे। क्या एक्सप्लेन करोगे कि इम्पोर्टेंस क्या है इसको। ओ सॉरी, मैं किसी और क्वेश्चन, कोई और क्वेश्चन माइंड में आ गया था आ, हिंदी वाले सेशन का। यहाँ पे ये कहना चाह रहा है ये क्वेश्चन कि अगर कोई student school attire I mean uniform में नहीं आ रहा है, ठीक है, स्कूल के यूनिफॉर्म में वो नहीं आ रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, उसे एक्सप्लेन करेंगे इम्पोर्टेंस किस चीज़ का, एक स्कूल ड्रेस को पहनने का क्या इम्पोर्टेंस है उसे एक्सप्लेन करेंगे। Okay, move to next. Your exam is imminent and a friend of yours often waste your time if you, कोई स्टूडेंट है, मतलब आपका क्या है, एग्जाम बहुत ही जल्द है, नेक्स्ट मंथ ही है, और कुछ फ्रेंड्स ऐसे हैं आपके जो आपके पास आके पूरे दिन बैठ के आपका टाइम वेस्ट कर रहे हैं, तो उस सिचुएशन में आप क्या करोगे, उस सिचुएशन में आप कन्विंस करोगे उसे कि टाइम वेस्ट ना करे। ऐसा नहीं है कि उसे डांट देंगे, मार देंगे, भगा देंगे, उसे आ, क्या करेंगे, कन्विंस करेंगे कि टाइम वेस्ट ना करें, इंपॉर्टेंस बताएंगे, या फिर बोलेंगे आओ तुम, कोई दिक्कत नहीं है, बट यहाँ आके पढ़ाई करो, टाइम वेस्ट ना करो। Okay, move to next. If the student does not participate in the morning assembly, या this one is the question जो मैं वहाँ पे एक्सप्लेन करने बैठ गई थी, मेरे माइंड में ये आ गया था। स्टूडेंट, कोई स्टूडेंट ऐसा है जो पार्टिसिपेट नहीं करता आपके मॉर्निंग असेंबली में रोज़ रोज़, या फिर वो करना ही नहीं चाहता है, तो आप क्या करोगे उस time? Will try to convince him that if discipline is not followed then strict punishment will be given. हम लोग पहले तो बच्चे को कन्विंस करने का कोशिश करेंगे, बट वो अगर नहीं फॉलो कर रहा है डिसिप्लिन को तो उसे स्ट्रिक्ट पनिशमेंट देंगे। Okay, move to next. If a player violates the rule of the game then, अगर कोई प्लेयर जो है आ, मतलब लाइक स्पोर्ट्स के दौरान कोई प्लेयर क्या करता है, गेम्स के आ, गेम्स के रूल को ब्रेक करता है, तोड़ता है, तो क्या करोगे आप? Will give him a chance to improve one. Obviously उसको बताएंगे पहले कि क्या रूल्स है क्या नहीं है, और उसको एक चांस देंगे इम्प्रूव करने का। Okay, move to next. If a child has all kind of dirty habits, do you want to change his behaviour? अगर किसी बच्चे के अंदर सारी गंदी आदतें हैं, सारी बुरी आदतें हैं, तो क्या आप उसके बिहेवियर को चेंज करना चाहोगे? Find out the reason for his dirty habits and want to improve it. Obviously हमें क्या करना है, रीज़न का पता करना है कि उसकी जो गंदी गंदी आदतें हैं उसके पीछे क्या रीज़न है, और फिर उसे इम्प्रूव करने का कोशिश करेंगे। Okay, move to next. If a child is not interested in going to school then you, अगर कोई बच्चा जो है वो इंटरेस्टेड नहीं है स्कूल जाने में तो आप क्या करोगे?
After convincing him to take him to school. Obviously कोई बच्चा अगर नहीं जाना चाह रहा है स्कूल तो जनरली क्या करते हैं एज ए पेरेंट्स हम लोग भी क्या करते हैं, बच्चे को पहले कन्विंस करते हैं फिर स्कूल खुद छोड़ के आते हैं। Okay, move to next. Some children do not use respectful word toward their elders, do you? अगर कुछ बच्चे क्या है वो रेस्पेक्टफुल वर्ड्स नहीं यूज करते हैं अपनों से बड़ों के लिए, तो आप क्या करोगे? Will motivate them to behave courteously. आप क्या करोगे, उससे कर्टसी से बात करने के, कर्टसी के साथ बात करना सिखाओगे, मोटिवेट करोगे कि हमें रेस्पेक्टफुल बातें करनी है बड़ों से। ओके, नेक्स्ट है, if you were like Mahatma Gandhi would the student what want to learn. अगर आप महात्मा गांधी की तरह होते हैं तो स्टूडेंट क्या सीखना चाहते हैं आपसे, आप क्या सिखाना चाहते हैं? Obeying truth and non violence. Obviously Gandhi ji का जो सबसे मेन और इम्पोर्टेंट क्या था, ऑबे करना, आपको मानना है, फॉलो करना है किसको, ट्रूथ और नॉन वायलेंस, सत्य और अहिंसा। ओके, नेक्स्ट है, work experience should get a place in the syllabus, do you have a view in this regard. काम का जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है उसको सिलेबस के अंदर जगह मिलना चाहिए, क्या सोचते हो आप इस बारे में? Knowledge gain through work experience is permanent, बिल्कुल सही, हमारे सिलेबस के अंदर होना चाहिए हमारा ये प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस। क्यों? क्योंकि प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से जो हमें नॉलेज मिलता है वो परमानेंट होता है। ओके, नेक्स्ट है, as a mother do you think towards children. मतलब एज अ मदर आप कैसा सोचोगे चिल्ड्रन के बारे में एज अ टीचर, अगर आप टीचर हो तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? To motivate him to develop a virtue in him. क्या करोगे आप, उसके अंदर एक मानवता वाली जो फीलिंग है, जो वर्च्यू है, वो उसको डेवलप करोगे आप लोग, ठीक है। अगर एज अ मदर है तो लव, केयर, टेक, इन सबको आपको डेवलप करना है। Okay, do you want to develop general knowledge in children. क्या आप टीचर, बच्चों के अंदर जनरल नॉलेज डेवलप करना चाहोगे? तो obviously yes, will inspire you to learn general knowledge. आप क्या करोगे, उसको इंस्पायर करोगे किस चीज़ के लिए, जनरल नॉलेज को सीखने के लिए। Okay, move to next. Oh sorry, this one is not right. You will be asked to read the newspaper daily. Okay, अगर आप बच्चों के अंदर जनरल नॉलेज क्या डेवलप करना चाहते हो तो आप क्या कहोगे बच्चों को, रोज का रोज न्यूज़पेपर पढ़ो। ओके, नेक्स्ट है, what do you mean by environmental education in school.
स्कूल के अंदर आपको क्या करना है, एनवायरमेंटल एजुकेशन डेवलप करना है। इसके लिए आप क्या करोगे, the environment can be protect from contamination. Obviously एक एनवायरनमेंट से कलेश जो है जितनी सारी वो सब दूर होंगी, उसको प्रोटेक्ट किया जाएगा। ओके, अच्छा एनवायरनमेंट होगा तो पढ़ाई भी, बच्चों का ग्रोथ भी अच्छा होगा। नेक्स्ट है, corruption is spreading in education, is your opinion in this regard. Corruption जो है वो बहुत ज़्यादा फैल रहा है एजुकेशन में, नो डाउट। तो इसके बारे में आप क्या विचार देना चाहेंगे, क्या सोचते हैं? Teachers teach tuition to the same children not in the classroom. जो टीचर्स जो हैं, बिल्कुल सही बात है, ये होना भी चाहिए, क्योंकि जनरली टीचर्स ने क्या किया, अब ट्यूशन को बिजनेस बना लिया है, पर टीचर्स को उन्हीं बच्चों को पढ़ाना चाहिए जिनको वो स्कूल में नहीं पढ़ा रहे हैं। जिनको स्कूल में पढ़ा रहे हैं उनको स्कूल पे ही पूरा फोकस करेंगे, और जो बच्चे नहीं पढ़ पा रहे हैं, स्कूल नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं, या वैसे बच्चे जो हम तक हम तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, वैसे बच्चों को हमें ट्यूशन देना चाहिए। ओके, नेक्स्ट है, increasing the points by taking the money of the teachers, the teachers get less salary. दूसरी बात ये भी है, क्यों? क्योंकि टीचर्स को आजकल बहुत ही कम सैलरी मिल रही है, तो हमें क्या करना चाहिए, टीचर्स की सैलरी बढ़ाने पे भी बात करना चाहिए, सोचना चाहिए। Okay, salary in the sense earning income जो है उनका। What is your belief about the ideal teacher? एक आइडियल टीचर के बारे में आप क्या सोचते हो? He motivates the student to read. Obviously कई बार मैं भी क्या करती हूँ, कई बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो मुझे कमेंट करते हैं कि मैम मुझे मोटिवेशन मिलता है आपके वीडियो से। तो एक टीचर, एक आइडियल टीचर का मेन एम यही होता है कि वो टीचर्स को, सॉरी वो स्टूडेंट को क्या करे, मोटिवेट करे रीड करने के लिए, ताकि ओवरऑल कहीं ना कहीं उसका डेवलपमेंट होता रहे। Okay, move to next, what do you think of a person success? एक पर्सन, एक लोग के सक्सेस के बारे में आप क्या सोचते हो? It is result of his hard work and effort. बिल्कुल सही बात है, सक्सेस का कोई शॉर्टकट नहीं होता गाइस, हार्ड वर्क और एफर्ट से ही हम सक्सेस तक पहुंच सकते हैं। Okay, move to next, what do you suggest to raise the standard of education in government school? आप क्या सजेस्ट करोगे, क्या रेज करने के लिए, जो गवर्नमेंट स्कूल का स्टैंडर्ड है उसको रेज करने के लिए उस क्या सजेस्ट करोगे आप? Addition of teacher quality to the negligence of the teacher. हमें क्या करना है, टीचर के क्वालिटी पे मेनली फोकस करना है। ओके, नेक्स्ट है how do you think teaching is working? आप क्या सोचते हो टीचिंग कैसे काम करता है? Challenging in in an enjoyable job. Teaching क्या है, सही बात है, जो टीचिंग है वो बहुत ही चैलेंजिंग टास्क है। किसी बच्चे को पढ़ाना उसे समझाना उस चीज़ को और एक इंजॉयबल टास्क है। अगर आप इसे मस्ती में इंजॉय करते करते कि इसको चैलेंज की तरह एक्सेप्ट करोगे तो डेफिनेटली आप इस लाइन में बहुत अच्छे कर पाओगे। ओके, नेक्स्ट है providing higher education through the English language. आपको क्या करना है, हायर एजुकेशन प्रोवाइड करना है, किसके थ्रू, इंग्लिश लैंग्वेज के थ्रू। तो क्या करेंगे, नेसेसरी है अटेनमेंट ऑफ नॉलेज और द कंडीशन, नेसेसरी है क्या, अटेनमेंट ऑफ नॉलेज और the condition arising due to globalisation demand. Obviously ये ग्लोबलाइजेशन डिमांड है कि इंग्लिश को एक लोगों ने क्या किया है, मीडियम बना दिया है, जिनको इंग्लिश आती है वो बहुत ही वेल मेंटेन्ड वेल एजुकेटेड है, ये एक हमारा मिथ है। जो जिनको इंग्लिश नहीं आती वो भी अच्छा, अच्छे पढ़े लिखे हैं, बट इंग्लिश को क्या है एज अ ग्लोबल लेवल आप देखो तो ओवरऑल ग्रोथ के लिए एक मैंडेटरी सी चीज़ हो गई है। ओके, ये हमने फिफ्टी क्वेश्चंस कर लिए। ये रहा एक क्वेश्चन और मैं देती हूँ, इसको प्रैक्टिस कीजिए, मतलब आप लोग खुद से करने अटेम्प्ट करने का ट्राई कीजिए। मान लीजिए ऐसा कोई क्वेश्चन आपके सामने एग्जाम में आया जो आपके लिए अननोन है तो आप कैसे अटेम्प्ट करोगे, ये देखो इसे पढ़ लीजिए। Which of the following condition should be the given the highest importance for effective teaching. इनमें से कौन सा कंडीशन सही है आपको देना चाहिए कि टीचिंग जो है वो इफेक्टिव हो, हमारा टीचर्स अगर क्लास ले रहे हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव हो, तो इनमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर कौन सा है, इसका क्या करेक्ट आंसर है वो आप लोगों के अकॉर्डिंग कौन सा करेक्ट ऑप्शन है उसको कमेंट कीजिए। एक ऑडियो इशू का भी कमेंट कीजिए कि क्या लग रहा है आप लोगों को ऑडियो इशू है तो बताइए मुझे ताकि इम्प्रूव कर सकूँ मैं। और सेकंड थिंग, आप लोग चाहते हैं क्या कि वीडियो आए किस चीज़ पे, जो आ, ये एग्जामिनेशन हमारा होने वाला है उसमें किस लेवल के पेपर आएंगे, तो आप कमेंट कीजिए। ओके।